हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो? सब बढ़िया? चलो बहुत बढ़िया। अब हम लोग करने वाले हैं बच्चों मैग्नेटिक इफेक्ट्स ऑफ करंट के उसी पार्ट को आगे डिस्कस जो हमने कल के लेक्चर में किया था। कल के लेक्चर में हमने ये पढ़ा था कि जब एक चार्ज पार्टिकल Magnetic Field में मूव करता है तो उस पर फोर्स लगती है और वो फोर्स होती है Q V B sine theta. ठीक, उस फोर्स की डायरेक्शन निकालते हैं फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से। फिर हमने बी का, अ, एसआई यूनिट जो है टेस्ला, उसकी डेरिवेशन, डायमेंशंस की डेरिवेशन, उसकी डेफिनेशन, वो सब किया था। उसी टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं और काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स हैं एक चार्ज पार्टिकल के लिए जो हमें फाइंड करने के लिए पूछा जाता है और उस पर न्यूमेरिकल्स भी आते हैं। तो चलो शुरू करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का लेक्चर। यहाँ पर बच्चों देखो एक Magnetic Field है। अब इस Magnetic Field को मैंने बनाया है क्रॉस से, तो आप समझ जाओ, समझ ही चुके होंगे कि Magnetic Field अंदर की तरफ है, है ना, into the plane of board. अगर क्रॉस से Magnetic Field बनाई गई है so that means it is into the plane. Okay, इस Magnetic Field में एक चार्ज पार्टिकल एंटर किया है। ये चार्ज पार्टिकल है क्यू, पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल, जो इस Magnetic Field में ऐसे एंटर किया है परपेंडिकुलरली। अब जो फोर्स एक्ट करती है चार्ज पार्टिकल पे Magnetic Field में वो होती है Q V B sine theta, है ना। और वो मैक्सिमम कब होगी? जब थीटा होगा 90 डिग्री, यानी angle between V and B should be 90 degree, then the force is maximum. अब यहां पर ऐसा है ना, देखो फील्ड अंदर की तरफ है, वेलोसिटी ऐसे है, तो इसमें मैक्सिमम फोर्स लगेगी, लेकिन वो किस तरफ लगेगी, वो किससे मिलता है बच्चों? वो मिलता है फ्लेमिंग्स लेफ्ट हैंड रूल से, है ना। चलो अप्लाई करते हैं इस पे। ये आपने किधर रखना है? पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल के मोशन की तरफ। ये रहा पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल, तो ये ऐसे फिंगर ऐसे रखी, और ये किधर रखनी है फिंगर? Magnetic Field की डायरेक्शन की तरफ, नाम ही भूल गया, ठीक ऐसे, हम्म, Magnetic Field की डायरेक्शन की तरफ, चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन की तरफ। तो बताओ किधर आ रहा है थंब? थंब आ रहा है इस तरफ, यानी कि जब ये चार्ज पार्टिकल ऐसे एंटर करेगा तो इस पे इस तरफ, इस पे इस तरफ एक फोर्स एक्ट करेगी। अच्छा, उस फोर्स की वजह से ये मुड़ जाएगा। अब इस तरफ इस पे फोर्स एक्ट कर रही है तो ये ऐसे सीधा क्यों चलता रहेगा, ये ऐसे घूम जाएगा। लेकिन जैसे ही ये घूमेगा इसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन बदल गई। भाई पहले तो इसकी वेलोसिटी ऐसे थी ना, अब इसकी वेलोसिटी ऐसे हो गई, थोड़ा ही घुमा है, अभी ज़्यादा नहीं घूमा, इसकी वेलोसिटी ऐसे हो गई। लेकिन जैसे ही इसकी वेलोसिटी ऐसे हुई तो हमारा जो ये, ये वाली फिंगर है, हमें इसकी भी तो डायरेक्शन बदलनी पड़ेगी ताकि हम फिर से फोर्स की डायरेक्शन निकाल पाएं। तो ये ऐसे ऐसे इसको घुमाओ, देखो ये ऐसे घूम रहा है ना, इस, इस, इस पे फोकस करो, ये वेलोसिटी की तरफ रहनी चाहिए। तो देखो जो फोर्स पहले इधर थी अब वो फोर्स इधर हो गई, है ना। अब इस पे फिर से जो पहले इधर थी अब ऐसे लगेगी तो ये और घूम जाएगा।
समझ आ रही बात? ये ऐसे और घूम जाएगा, लेकिन जब ये ऐसे हुआ, लगातार इसको घुमाओ, हाथ तोड़े बिना अपना, मैं करके दिखाता हूँ, मेरा तो पक्का टूटा आज हाथ। ऐसे करके ऐसे ऐसे थंब पे फोकस करो, ये, ये, ये मैं रख रहा हूँ चार्ज पार्टिकल की डायरेक्शन की तरफ, थंब पे फोकस करो, थंब पे फोकस करो, थंब पे फोकस करो, थंब है ना। अब ये इधर घूम जाएगा, जब इधर घूम जाएगा तो ये नीचे आ रहा है, मान लो ऐसे, हाँ ऐसे भी तो रख सकता हूँ मैं, ये पार्टिकल अब ऐसे आ रहा है तो थंब ऐसे, ये पार्टिकल फिर इधर मुड़ जाएगा, फिर ये इधर मुड़ जाएगा, फिर ये इधर मुड़ जाएगा। इसको, इस पे लगातार परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लग रही है ना। अगर आपको थोड़ा सा भी नॉलेज हो सेंट्रीपिटल फोर्स नाम की चीज का, कि जब भी एक बॉडी जाना तो स्ट्रेट चाहती है लेकिन उस पर लगातार परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लग रही हो, तो वो परपेंडिकुलर डायरेक्शन में मुड़ते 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 और उसका मोशन क्या हो जाएगा, मोशन उसका हो जाता है सर्कुलर। जैसे अर्थ बेचारी जाना तो स्ट्रेट चाहती है लेकिन सन की ग्रेविटेशनल फील्ड में फंसी हुई है, है ना। अर्थ जाना तो स्ट्रेट चाहती है, ये अर्थ है, कहती है कि मैं, मैं तो इधर जाऊंगी घूम के आऊंगी, लेकिन ये सन है, ये इसको कहता है नहीं तू इधर आ, तो बोलती नहीं मैं तो इधर जाना चाहती हूँ, तो, तो, तो नहीं इधर आ, तो वो क्या करती है बेचारी, इसकी तरफ मुड़ने की कोशिश करती है, लेकिन फिर वो कहता है इधर आ, फिर मुड़ जाती है, फिर, फिर मुड़ जाती है, इस तरीके से, है ना। इस पे जब भी लगातार किसी बॉडी पे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लग रही हो तो उस बॉडी का जो नेट रिजल्टेंट मोशन होता है वो सर्कुलर होता है, such that that force is passing through the circle, है ना। एक बार और समझाएं इसको, लगातार परपेंडिकुलर डायरेक्शन में फोर्स लग रही है, ऐसे एंटर किया, इधर फोर्स लगी, इधर मुड़ गया, इधर मुड़ा, इधर मुड़ा तो इधर फोर्स लगी, इधर मुड़ा तो इधर फोर्स लगी ना, फिर इधर मुड़ गया, फिर ऐसे, हाँ ऐसे, है ना, मैं ऐसे करके रख रहा हूं ताकि मेरा हाथ टूटे ना, ऐसे। तो ये अब, अब Magnetic Field तो इधर है, ये फिंगर अब ये इधर मुड़ गया तो इस पे इधर फोर्स लग गई तो इधर मुड़ने की कोशिश करेगा, इधर मुड़ने की कोशिश करेगा तो फिर से इधर फोर्स लगेगी तो इधर मुड़ने की कोशिश करेगा, इधर मुड़ने की कोशिश करेगा तो फिर से इधर फोर्स, फिर से इधर फोर्स लगेगी, इधर मुड़ने की कोशिश करेगा। फाइनली इसका पाथ कैसा हो जाएगा बच्चों, फाइनली इसका पाथ हो जाएगा ऐसा सर्कल, और ये फिर लगातार इसी में घूमता रहेगा, फंस जाएगा। जैसे अर्थ बेचारी फंस के घूम रही है सन के अराउंड, ये लगातार इस पे फोर्स जो है परपेंडिकुलर डायरेक्शन में लगेगी। जैसे ये यहाँ पे है, ये सेंटर है, इस तरफ इस पे फोर्स लगेगी और ये यहाँ पहुंच गया है तो इस तरफ लगेगी, अब ये यहाँ पहुंच चुका है तो इस तरफ लगेगी, ये यहाँ पहुंच चुका है तो इस तरफ लगेगी, लगातार इस पे सेंटर की तरफ फोर्स लगेगी और इसका मोशन क्या हो जाएगा, सर्कुलर। तो बहुत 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 इंपॉर्टेंट बात, इसको नोट कर लें कि जब भी एक पार्टिकल Magnetic Field में परपेंडिकुलरली एंटर करता है उसका पाथ क्या होता है, सर्कुलर। एक नंबर का क्वेश्चन आपका यहां पे कवर हो गया। Whenever, whenever a charge particle enters into a perpendicular, into a field perpendicularly to the direction of field, the resultant path of the particle is a circle. ठीक है, तो यहीं से हमारे काफी सारे पैरामीटर्स हैं, आपकी जरूरत नहीं है इस रो की, इस रो <laughs> सॉरी, यहीं पे हमारे जो प-, बहुत सारे पैरामीटर्स हैं यहाँ से निकल जाएंगे। और वो पैरामीटर्स क्या-क्या हैं जरा ध्यान से देखें। तो बच्चों, जब भी एक पार्टिकल Circular मोशन में होता है तो दो फोर्सेस होती हैं, एक जो उसको Circular मोशन करवा रही है, जैसे अर्थ के केस में वो हो गई सन की ग्रेविटेशनल पुल, और दूसरा एक पार्टिकल जब Circular मोशन में होता है तो that particle needs a centripetal force. भाई Circular मोशन में होने के लिए सेंट्रीपिटल फोर्स की जरूरत है, और सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करती है कोई और फोर्स जो उस सिचुएशन में प्रेजेंट होती है, है ना। तो जैसे अर्थ के केस में हम लोग बोलेंगे कि सन की जो ग्रेविटेशनल फील्ड है, ग्रेविटेशनल फोर्स है, वो अर्थ को सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड कर रही है। यहां पे कौन सी फोर्स है? जब एक पार्टिकल Magnetic Field में है और वो भी परपेंडिकुलरली, तो उस पर क्या फोर्स लगती है? Q V B sine theta. Theta कितना हो गया? 90 डिग्री, साइन 90 होता है 1, तो उस पर क्या फोर्स लगती है? क्यू वी बी। यही तो वो फोर्स है जो इसको लगातार परपेंडिकुलर डायरेक्शन में ले जाना चाह रही है, ये जाना सीधा चाह रहा है, तो इसका रिजल्टेंट मोशन क्या हो जाएगा? Circular. So this force is providing the necessary centripetal force. याद रखें बच्चों, सेंट्रीपिटल फोर्स पे मैंने अच्छा खासा लेक्चर भी बनाया हुआ है। Centripetal force is a required force, it is not an acting force. ये कोई ऐसी फोर्स नहीं जो एक्ट करती है, ये वो है जो चाहिए होती है, इसके बिना Circular मोशन नहीं हो सकता। अगर मिल जाती है तो Circular मोशन हो जाता है। तो ये फोर्स इसको Circular मोशन करवा रही है, यानी कि यही इस वक्त सेंट्रीपिटल फोर्स का रोल प्ले कर रही है। और सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? M V square upon R. एक बॉडी जिसका मास है एम, वी वेलोसिटी से आर रेडियस के पाथ में अगर घूमना चाहती है तो सेंट्रीपिटल फोर्स उस पर कितना लगता है, उसको कितना चाहिए होता है? M V square upon R. So this must be equal to M V square, M V square upon R. This must be equal to Q V B. M V square upon R should be equal to Q V B. समझ में आई आपको बात? ये आपकी मेन इक्वेशन है बच्चों। आगे के जितने भी डेरिवेशंस हैं वो इस इक्वेशन से इजीली निकल जाएंगे। आप इस इक्वेशन को याद रखो तो आगे आने वाले डेरिवेशन सारे बहुत इजीली आप निकाल पाओगे। पहला डेरिवेशन है इस चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी। इस चार्ज पार्टिकल की वेलोसिटी क्या होगी बच्चों, यहीं से निकाल लो। एक वी से वी कटा, ये स्क्वायर से ये वी कटा, so M V by R equal to B Q.
which gives V equal to B Q R by M. Very important formula. काफी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं यहाँ पे जो कि क्वेश्चंस में, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स में डायरेक्ट यूज होने वाले हैं, उनको हम डब्बे में डालते चलें। ठीक, velocity number two, number two radius, number two radius. Radius के, रेडियस के लिए क्या निकाले बच्चों, यहीं से रेडियस आ जाएगा। रेडियस आर हो गया, एम को इधर ले जाओ, M V upon B Q. Very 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 important formula. और याद रखें बच्चों, जब एक चार्ज पार्टिकल Magnetic Field में मूव कर रहा है तो कौन-कौन से पैरामीटर्स हैं जो कांस्टेंट रहेंगे, ये चीज आपके बहुत ज्यादा काम आएगी न्यूमेरिकल में, जो चेंज ही नहीं होंगे इसके मोशन के साथ। एम, वैसे तो आइंस्टाइन का फॉर्मूला है कि जब एक बॉडी बहुत ज़्यादा वेलोसिटी पकड़ती है तो उसका मास बढ़ता है। फिलहाल हम लोग कंसिडर करते हैं फिलहाल कि इसकी वेलोसिटी कोई इतनी ज़्यादा नहीं है कि हम लाइट की वेलोसिटी से कंपेयर कर सकें, तो हम ये मान लेते हैं कि इसका मास हमारे न्यूमेरिकल्स के लिए हम ये मान लेते हैं कि इसका मास जो है वो कांस्टेंट रहेगा, चार्ज इसका कांस्टेंट रहेगा, जिस Magnetic Field में ये मूव कर रहा है वो Magnetic Field कांस्टेंट रहेगी। बिकॉज हमारा टॉपिक ही है कि motion of charge particle in a uniform magnetic field. Non uniform वगैरह पे भी क्वेश्चन है जेई नीट के अंदर, सीबीएसई के अंदर यूनिफॉर्म Magnetic Field, तो बी भी हमारा कांस्टेंट हो गया। ठीक, एक तो बच्चों ये आ गया, और हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं एम इंटू वी क्या होता है, मोमेंटम पी, तो पी बाय बी क्यू, ये भी इंपॉर्टेंट है। अच्छा, काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में अगर आपने इलेवेंथ क्लास ठीक ठाक पढ़ ली हो तो काइनेटिक एनर्जी और मोमेंटम में क्या रिलेशन होता है? काइनेटिक एनर्जी होता है P square by two M. कोई ऐसा कोई बड़ा सा रिलेशन हमने नहीं डिराइव किया इंटीग्रेशन लगा के। पी होता है एम इंटू वी, तो एम इंटू वी यहाँ रखोगे, एम स्क्वायर वी स्क्वायर, एक एम से एम कटेगा, हाफ एम वी स्क्वायर बचेगा जो काइनेटिक एनर्जी होती है। कोई इतना धांसू रिलेशन नहीं है ये। तो पी यहाँ से क्या आएगा, पी यहाँ से आएगा under root two M into K E. P क्या आएगा, under root two M into K E. वो अगर मैं यहाँ रख देता हूँ तो under root two M into K E by B Q. Kinetic energy की टर्म्स में, मोमेंटम की टर्म्स में रेडियस ज़रूरी है निकालना। क्यों ज़रूरी है, अभी आगे क्वेश्चन कराऊंगा उसमें बात समझ में आएगी। काफ़ी इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि two charge particles enter into a magnetic field with same kinetic energy, find the ratio of their radii, या with same momentum find the ratio of their radii, इस तरह के क्वेश्चन। तो इसलिए मैं सारे फॉर्मूले आपको डिराइव करा रहा हूं ताकि बाद में जाके कोई दिक्कत ना आए। ऑल्सो, ऑल्सो Kinetic energy of a particle is Q into V. First chapter में हमने पढ़ा है कि जब एक Q charge का पार्टिकल V potential difference से एक्सेलरेट होता है तो वो इतनी का, इतना वर्क उस पर करना पड़ता है, तो ये उसकी काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी। एक चार्ज पार्टिकल को वेलोसिटी देने का तरीका ही क्या है? कोई चार्ज पार्टिकल दिखाई थोड़ी देता है कि उठा के ऐसे फेंक दिया। एक चार्ज पार्टिकल को वेलोसिटी देने का तरीका क्या है कि उसको पोटेंशियल डिफरेंस लगा दो, है ना। एक ये चार्ज पार्टिकल है, रेस्ट पे है, इसको चलाना है, कैसे चलाओगे? ये पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल है, यहाँ पॉजिटिव प्लेट लगा दो, यहाँ नेगेटिव प्लेट लगा दो, भागेगा पॉजिटिव प्लेट से तो। तो ये पोटेंशियल डिफरेंस ही तो आपने लगाया है। तो जब उस पर पोटेंशियल डिफरेंस लगाते हैं तो कितना वर्क करते हैं? वी पोटेंशियल डिफरेंस पे कितना वर्क होता है क्यू चार्ज पे? क्यू वी। तो वो वर्क उस पर किसमें कन्वर्ट हो जाता है? काइनेटिक एनर्जी में। अगर मैं वहां पे ये पुट कर दूं, then we will get another important formula. Potential की भी बात हो रही है क्योंकि इसके क्वेश्चंस में two M into Q V divided by B Q. समझ में आई बात? अच्छा, यहां से आप Q से Q cancel कर सकते हो, नीचे एक रूट Q बचेगा, तो क्या बनेगा फॉर्मूला हमारा? टू रूट में m root में ये रूट में डिवाइडेड बाय Q भी रूट में, सिर्फ एक b बाहर बचेगा। आप चाहो तो डायरेक्ट याद करो, सजेशन मेरा ये रहेगा कि डायरेक्ट याद मत करो, यहाँ से इस पे पहुँचे, इससे इस पे पहुँचे, आधा मिनट लगेगा, आधा मिनट भी नहीं, पंद्रह सेकंड लगेंगे। तो आप इतने फॉर्मूले याद करोगे तो भूल जाओगे कहाँ टू ऊपर था, कहाँ क्यू रूट के बाहर था, कहाँ क्यू रूट के अंदर था, ठीक है। इसीलिए मैं आपको तरीका बता रहा हूँ। बाकी ये डेरिवेशंस आए तो डेरिवेशन तो हो ही रही है हमारी, ठीक। तो ये क्या क्या हो गया? वेलोसिटी और रेडियस। आगे बढ़ते हैं, अब हम निकालेंगे काइनेटिक एनर्जी। काइनेटिक एनर्जी तो बहुत ही सिंपल सी बात है बच्चों, जब वेलोसिटी निकाल ही लिया तो काइनेटिक एनर्जी निकाल लोगे, यहाँ से निकाल लो, यहाँ से निकाल लो, एक ही बात है। काइनेटिक एनर्जी आएगी हाफ एम वी का square, B square Q square R square by M square. M से एम कट गया, B square Q square R square by two M. This is the kinetic energy, ठीक, clear. Number four, time period. Time period, time period क्या होगा? टाइम पीरियड होगा two pi R by V. Time period मतलब एक पूरा सर्कल, एक चक्कर लगाने में उसको कितना टाइम लगा।
एक चक्कर लगाने में उसको कितना टाइम लगा, उसको क्या बोलते हैं, टाइम पीरियड। तो टाइम पीरियड निकालना हो, एक चक्कर में कितना डिस्टेंस कवर करेगा, टू पाई आर। क्या हम आर का फॉर्मूला निकाल चुके हैं? बिल्कुल, और वी का भी निकाल चुके हैं, तो हम दोनों में से कोई भी पुट कर देते हैं ना। वी यहाँ पे मैंने पुट किया, क्या आ गया, B Q R by M, R से आर कटा, two pi M upon B Q. This is time period, this is also an important formula. और अगर आपके पास टाइम पीरियड आ गया है तो आपके पास फ्रीक्वेंसी भी आ जाएगी, क्योंकि फ्रीक्वेंसी होती है reciprocal of time period. Frequency मतलब एक सेकंड में कितने चक्कर लगाएगा। फ्रीक्वेंसी हो गई B Q by two pi M. अगर आपके पास फ्रीक्वेंसी आ गई है तो एंगुलर फ्रीक्वेंसी भी आ जाएगी, बिकॉज एंगुलर फ्रीक्वेंसी होती है two pi into linear frequency. इसको टू पाई से मल्टीप्लाई करें तो हमें मिलेगा omega equal to two pi into frequency B Q by B Q by two pi M. Two pi से टू पाई कट गया, ओमेगा आ गया B Q divided by M. ठीक, ये तो ये इसके सारे पैरामीटर्स हैं, ये डेरिवेशंस आती हैं, इनका ध्यान रखना है आपने। ठीक, ओके। अब हम करते हैं जरा एक दो सवाल और उसके बाद एक और स्पेशल केस हम लेने वाले हैं। सवाल बड़े सिंपल से हैं बच्चों। देखो, जैसे अगर हमें बोला है, ज़्यादातर इन इसमें ना रेशियो वाले क्वेश्चंस आते हैं। रेशियो वाले कैसे, देखो इसमें सपोज टिपिकल क्वेश्चन अगर मैं उठाऊं इसका, तो इसमें बोला गया है, सुनना जरा क्वेश्चन ध्यान से, कि a proton and an alpha particle enters perpendicularly into a magnetic field with same kinetic energy. What is the ratio of their radii? What is the ratio of the, uh, radii of their paths? एक प्रोटॉन और एक अल्फा पार्टिकल एक Magnetic Field में परपेंडिकुलरली एंटर करते हैं सेम काइनेटिक एनर्जी से, तो बताओ उनके जो पाथ्स हैं, अब परपेंडिकुलरली एंटर कर रहे हैं, दोनों के पाथ सर्कुलर रहेंगे, तो उनके जो पाथ्स हैं उनके रेडियस की रेशियो क्या होगी? इस तरह के क्वेश्चंस। तो बच्चों देखो फॉर्मूले यहां से मैं आपको जरा दोबारा लिख लूं एक बार।
आर क्या है? M V upon M V upon B Q. अच्छा, लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है? क्वेश्चन में बोला है कि काइनेटिक एनर्जी सेम है, तो जरा काइनेटिक एनर्जी की टर्म्स में आर का फॉर्मूला लिखें, under root two M into K E divided by B Q, है ना। तो आर, आर प्रोटॉन, आर कौन कौन से पार्टिकल्स है? प्रोटॉन और अल्फा पार्टिकल। तो आर ऑफ प्रोटॉन क्या होगा? मान लेते हैं प्रोटॉन का मास है एम और चार्ज है क्यू। अब इसमें इन क्वेश्चंस में सारा खेल इस बात का होता है बच्चों कि आपको जो भी पार्टिकल्स गिवन है उनके मास और चार्ज की रेशियो पता हो, क्योंकि सेम Magnetic Field में एंटर करेंगे तो बी सेम रहेगा, और जो बाकी चीजें बचती हैं या काइनेटिक एनर्जी या मोमेंटम, उनमें से बोला होता है कि एक सेम है। तो अब सारा खेल आ जाता है एम और क्यू की रेशियो पे। अगर आपको स-, जितने भी पार्टिकल्स क्वेश्चन में गिवन है उन सबका एक दूसरे से चार्ज और मास की रेशियो का पता हो तो आप इन क्वेश्चंस को कर लोगे। और मैंने देखा है कि बच्चों को इसी में दिक्कत आती है। एक बार मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूं बच्चों, अगर प्रोटॉन का, प्रोटॉन का, प्रोटॉन का मास एम और चार्ज क्यू है तो ड्यूट्रॉन का, ड्यूटेरॉन का, ड्यूटेरॉन होता क्या है बच्चों? एक एटम होता है ड्यूटेरियम, ड्यूटेरियम, ड्यूटेरियम क्या होता है? एच वन टू, हाइड्रोजन का वो आइसोटोप जिसका एटॉमिक नंबर वन है, हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर वन है लेकिन मास नंबर टू है। नॉर्मल हाइड्रोजन का क्या है? एटॉमिक नंबर भी वन, मास नंबर भी वन, यानी उसमें एक प्रोटॉन होता है। हाइड्रोजन क्या है? एक इलेक्ट्रॉन के अराउंड एक प्रोटॉन चक्कर लगा रहा है, ठीक है, वो हाइड्रोजन है। लेकिन एक हैवी हाइड्रोजन है, उससे हैवी जिसका मास नंबर वन है, मास नंबर टू है, एटॉमिक नंबर वन है, इसमें एक प्रोटॉन होता है और एक न्यूट्रॉन होता है। तो उस एक प्रोटॉन की वजह से इसका एटॉमिक नंबर होता है वन और इसका मास नंबर हो जाता है टू, क्योंकि एक प्रोटॉन प्लस एक न्यूट्रॉन, मास नंबर हो जाता है टू। तो ये इसका न्यूक्लियस रहता है, इसके अराउंड एक इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है और न्यूक्लियस के अंदर क्या है, एक प्रोटॉन प्लस एक न्यूट्रॉन, ये ड्यूटेरियम है। ड्यूटेरियम का जो न्यूक्लियस है यानी ये, उसको बोलते हैं ड्यूट्रॉन, यानी इस ड्यूट्रॉन में एक प्रोटॉन है और एक न्यूट्रॉन है, है ना। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का मास होता है बराबर, तो अगर प्रोटॉन का एम और क्यू है मास, तो इसका मास होगा टू एम और चार्ज तो इसका क्यू ही रहेगा। चार्ज इसका क्या रहेगा? चार्ज तो क्यू रहेगा ना, क्योंकि न्यूट्रॉन का तो कोई चार्ज नहीं होता, इसमें सिर्फ प्रोटॉन है जिसका चार्ज है क्यू, ठीक है। ये हो गया ड्यूट्रॉन। तीसरा आपको जो कॉमन पार्टिकल्स इन क्वेश्चंस में दिया रहता है वो होता है अल्फा, अल्फा पार्टिकल क्या होता है? हीलियम के न्यूक्लियस को अल्फा पार्टिकल बोलते हैं। हीलियम का एटॉमिक नंबर है टू, मास नंबर है फोर। हीलियम के न्यूक्लियस में दो प्रोटॉन्स और दो न्यूट्रॉन्स होते हैं, तो चार हो गए टोटल। तो मास नंबर इसका, मास हो जाता है इसका प्रोटॉन के कंपैरिजन में फोर एन, और चार्ज हो जाता है टू क्यू, क्योंकि दो प्रोटॉन्स हैं। ठीक, तो अब देखो पी प्रोटॉन का रेडियस हुआ under root two M of proton, M of proton क्या लिया हुआ है, M into kinetic energy of proton, वो तो के ही रख लेते हैं क्योंकि क्वेश्चन में बोला दोनों की काइनेटिक एनर्जी सेम है, by B charge of proton. अच्छा, दूसरा पार्टिकल है अल्फा, अल्फा का रेडियस क्या होगा, अंडर रूट टू। अब बारी आती है मास ऑफ अल्फा की, mass of alpha is four M, kinetic energy same divided by B same, charge of alpha is two Q. इसको थोड़ा सा सॉल्व करें, इसको सॉल्व करके इस फोर का रूट आएगा बाहर टू और बाहर एक है ये टू, अंडर रूट यहां पे क्या बचेगा two M K E, two M K E upon two M K E upon B Q. Two से टू कट गया। So R alpha is what? R alpha is under root two M into K E divided by B Q, and R proton is under root 2 m K E upon B Q. That means ratio of their radii is one is to one, दोनों का बराबर आर है ना। <clears throat> वैसे तो ये मेनली तीन पार्टिकल्स होते हैं, एक और आपको पार्टिकल बता दूं, ट्राइटियम एटम होता है हाइड्रोजन का और बड़ा वाला आइसोटोप, जिसका एटॉमिक नंबर तो ऑब्वियसली वन रहेगा, आइसोटोप है तो मास नंबर होता है थ्री, तो इसका चार्ज तो क्यू ही रहता है, मास हो जाता है थ्री एम। ट्राइटियम ये एटम है, ट्राइटॉम, ड्यूटेरॉन, ट्राइटिरॉन, इसका क्या है, न्यूक्लियस है। तो कोई भी एटम यहां पर कोई भी पार्टिकल दिया हो सकता है, ये जनरली बहुत कम होता है क्वेश्चंस में। ये तीन पार्टिकल्स जो हैं वो रहते हैं, आप इनके मास और चार्ज की रेशियो नोट करें। सपोज इस क्वेश्चन में बोला होता कि उनका मोमेंटम सेम है, अगर उनका मोमेंटम सेम है, एम वी सेम हो गया, बी तो वैसे ही सेम है, R is inversely proportional to Q, तो जिसका च-, मान लो क्वेश्चन में होता प्रोटॉन और अल्फा, तो R is inversely proportional to Q, तो जिसका चार्ज जितने टाइम्स ज्यादा उसका रेडियस उतने टाइम्स कम, तो अल्फा का चार्ज दो गुना ज्यादा है तो अल्फा का रेडियस दो गुना कम होगा, तो R proton by R alpha होगा टू इज टू वन। इस तरीके से अगर आपको ये याद हो तो आप इस तरह के क्वेश्चंस कर लेंगे। समझ में आई बात? ओके, आगे बढ़ते हैं बच्चों।
तो ये तो हमारा था स्पेशल केस कि चार्ज पार्टिकल जो है हमारा एंटर करा है Magnetic Field में परपेंडिकुलरली। अब हम लेते हैं एक जनरल केस जहां पर चार्ज पार्टिकल ना परपेंडिकुलरली एंटर करा है ना अलोंग द फील्ड एंटर करा है, चार्ज पार्टिकल किसी भी एंगल थीटा पर एंटर करा है। जैसे कि ये मान लो ये Magnetic Field है और इस Magnetic Field में ये एक चार्ज पार्टिकल एंटर किया है ऐसे, ये चार्ज पार्टिकल है, ये रहा charge particle with velocity v enter करा है फील्ड से थीटा एंगल पर, जो कि ना ही 90 डिग्री है और ना ही 0 डिग्री है, मतलब किसी भी एंगल पे, ठीक है। कल के लेक्चर में भी इसकी बात हो चुकी है कि आप इसको, इसकी वेलोसिटी को दो कंपोनेंट्स में स्प्लिट करें। इस, इस कंपोनेंट का हम नाम दें v parallel, which is parallel to the field. Field है b, इसको हमने नाम दिया v parallel, ये एंगल थीटा है, ये v है, तो ये कंपोनेंट हुआ v cos theta. Second one is v perpendicular, ये v परपेंडिकुलर, ये कंपोनेंट है जो फील्ड के परपेंडिकुलर है, तो ये हुआ v sin theta, ठीक। ऐसा, ऐसा फ्लैट में फील्ड नहीं है, ये सिलेंड्रिकल फील्ड है, है ना। एक पूरे सिलेंड्रिकल में पहले आप, आप सोचो कि मैंने आपको सिलेंडर का पीछे से दिखाया था, अब मैं सिलेंडर को साइड से आपको दिखा रहा हूं। अगर मैं इस तरफ से इस Magnetic Field को देखता हूं तो ये Magnetic Field मुझे दिखाई देती है ऐसे, इस तरफ से मैं देख रहा हूं ना, मेरे से दूर ऐसे ऐसे, समझ आई बात। तो पहले तो हमने यही वाला केस लिया था, तो इसकी वेलोसिटी के जो दो कंपोनेंट्स हैं उनमें से जो ये वाला कंपोनेंट है, ये कंपोनेंट है ऐसे, इधर ऐसे, इधर से देखने पे, है ना, समझ में आई बात। तो ये वही वाला कंपोनेंट है जो फील्ड के परपेंडिकुलर है, जिसे पिछले सारे डेरिवेशंस में हमने लिया। तो जितने भी हमारे पीछे, अ, फॉर्मूले निकले, जैसे रेडियस का फॉर्मूला निकला M V upon B Q, तो आप याद रखें कि इन सारे फॉर्मूले में जो v होगा वो v परपेंडिकुलर वाला होगा, यानी कि v sin थीटा। अगर पार्टिकल ऑब्लिकली एंटर करता है, यानी कि किसी भी एंगल, जनरल एंगल थीटा पे एंटर करता है। समझ में आई? तो देखें इसका पाथ क्या होगा। जब परपेंडिकुलरली एंटर करा था तो पाथ था सर्कुलर, लेकिन तब उस वेलोसिटी, उसकी वेलोसिटी में ये वाला कंपोनेंट नहीं था। अब उसकी वेलोसिटी में ये कंपोनेंट भी है। अगर एक बॉडी में इस तरह वेलोसिटी कंपोनेंट है तो ऑब्वियसली ये कंपोनेंट उसको आगे लेके जाएगा, लेकिन इसमें ये वाला कंपोनेंट भी है जो घुमाना चाहता है। ये उसको कहता है गोल गोल घूम, ये उसको कहता है आगे जा। तो रिजल्टेंट पाथ क्या होगा? आप सोचो एक ऐसी चीज जो गोल भी घूमना चाहती है और आगे भी जाना चाहती है बच्चों, उसका रिजल्टेंट पाथ क्या होगा? उसका रिजल्टेंट पाथ होगा एक हेलिकल पाथ।
उसका रिजल्टेंट पाथ क्या होगा? अब मान लो यहीं तक Magnetic Field है तो इसके बाद तो मुड़ने का कोई सवाल ही नहीं है, यहाँ तक जितना मुड़ गया मुड़ गया, यहाँ से ऐसे सीधा निकल जाएगा, है ना। लेकिन हम तो फील्ड के अंदर की बात कर रहे हैं, तो उसका पाथ क्या होगा? हेलिकल। यही बहुत इंपॉर्टेंट बात है, इस पे क्वेश्चन आता है। पहले तो ये पूछते हैं कि Magnetic Field में कोई परपेंडिकुलरली एंटर करा पार्टिकल तो उसका पाथ कैसा होगा? उसका पाथ होगा सर्कुलर। लेकिन अगर वो किसी और एंगल पे एंटर करा है जीरो से 90 डिग्री के बीच में, तो उसका पाथ होगा हेलिकल। समझ में आई बात? ठीक है। उस केस में जो पीछे सारे फॉर्मूले डिराइव किए उसमें v की जगह आपको इसका v perpendicular वाला कंपोनेंट लेना है। और इस हेलिक्स वाले के लिए एक एक्स्ट्रा चीज हमने डिराइव करनी है which is called pitch. General word है हेलिक्स के लिए पिच। पिच का मतलब होता है ये डी, ये पिच रहा, पिच का सिंबल है डी। पिच होता है distance between two consecutive turns of helix. ये जो दो टर्न्स के बीच का गैप है इसको पिच बोलते हैं। तो ये पिच निकालें कैसे हम? पिच डी हम निकालें कैसे? पिच कैसे निकालें? ये डिस्टेंस ही तो है। आपको मैंने वेक्टर्स पढ़ाए हैं, आप तो खैर ट्वेल्थ में हो, अगर आपको वेक्टर्स में कंफ्यूजन है तो आप मेरी वेक्टर्स वाली लेक्चर देख सकते हो जाके। अगर मैंने इस तरफ का डिस्टेंस निकालना है तो मुझे इसी तरफ की वेलोसिटी लेनी पड़ेगी। डिस्टेंस क्या होता है? यहाँ डिस्प्लेसमेंट बोल लो, डिस्प्लेसमेंट क्या होता है? Velocity into time. तो टाइम तो स्केलर क्वांटिटी है, लेकिन किसी भी इक्वेशन में जब भी तुम उसको, अ, वेक्टर्स को स्केलर फॉर्म में यूज करते हो, या इस तरीके से याद रखो, किसी भी इक्वेशन में एक वेक्टर जिस डायरेक्शन में होता है बाकी सारे भी उसी डायरेक्शन में होने चाहिए, तभी आप उसको यूज कर सकते हो स्केलर फॉर्म में। ठीक है, इजी अगर आपको चीजें रखनी है तो। तो अगर आपको इधर का डी निकालना है तो वी भी इधर वाले ही लगेगा, because simple सी बात है यार, ये वेलोसिटी जितनी ज्यादा होगी आगे ये उतना जल्दी ले जाना चाहेगा, ये वेलोसिटी कम है तो ये गोल उतना जल्दी नहीं घुमा पाएगा। अगर ये वेलोसिटी बहुत ज्यादा है तो ये गोल कम घूमेगा लेकिन आगे बहुत जाएगा ऐसे। अगर ये वेलोसिटी बहुत कम है तो ये ज्यादा गोल घुमाएगा, वो धीरे धीरे आगे ले जाएगा, तो ऐसे, है ना। इसका मतलब है ये जो इधर वाला डिस्टेंस है ये इस पर डिपेंड करता है। तो डिस्टेंस क्या होता है? Velocity into time. तो बताओ यहां से लेकर यहां तक आने में इसको कितना टाइम लगा, जो इसका एक टाइम पीरियड है। भाई यहां से चला यहीं वापस पहुंचा, तो इसने अपनी तरफ से तो एक सर्कल कंप्लीट कर लिया ना, लेकिन ये उस जगह पे नहीं पहुंचा, थोड़ा आगे जाके उसने सर्कल कंप्लीट किया, लेकिन टाइम तो उतना ही लगेगा। टाइम तो स्केलर क्वांटिटी है, उसकी कोई डायरेक्शन नहीं। तो एक सर्कल कंप्लीट करने में अभी हमने पीछे निकाला टाइम कितना लगता है, two pi m upon B Q, है ना। तो पिच क्या होगा? डिस्टेंस स्पीड इंटू टाइम, इधर इधर वाला कंपोनेंट स्पीड का, v cos theta into time, two pi m upon B Q, this is the pitch. ये एक्स्ट्रा एक पॉइंट आ जाता है हेलिकल वाले की डेरिवेशन में, अदरवाइज ऑल अदर डेरिवेशंस, बाकी सारे पैरामीटर्स की डेरिवेशन तो इसकी वही है, ये वाला कंपोनेंट लेके।
ठीक, समझ में आई बात आपको? तो न्यूमेरिकल जिस टाइप के हैं उस टाइप का मैंने आपको एक करा दिया, आप आराम से बाकी न्यूमेरिकल्स पर कर पाओगे। बाकी, बाकी के न्यूमेरिकल्स जो हैं वो सीधा फॉर्मूला बेस्ड हैं, जो थोड़े से टफ आपको लगेंगे वो ये रेशियो वाले हैं, वो मैंने आसान बना दिया आपके लिए। ठीक है, तो आप इसको प्रिपेयर कर लेना। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसके अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।